तो वही राइपूर में सीम विश्टो देव साई ने बड़ा ऐलान किया है शहीदों के परिजनों को आर्थिक सहायता देने की बात की गई है और वो भी 10-10 लाख रुपे की आर्थिक सहायता दी जाएगी शहीद जवानों के परिजनों को ये रकाम मिलेगी टेकल गुडेम में नकसलियों से मुठभेड का ये पुरा मामला है जब इस मुठभेड के दौरान तीन जवान शहीद हो गए अब शहीदों के परिजनों को दस लाख रुपे का मुआवज़ा दिया जा रहा है अतिरिक सहा के रूप में ये रकाम मिलेगी विश्णु देव साय ने कहा कि परिवार के हर बुरे वक्त में हम उनके साथ खड़े रहेंगे और परिवार के प्रती संबेदरा विश्णु देव साय ने व्यक्त की थी अब एक बड़ा एलान उनका तीकल गुडेम में नकसली मुठभेड में जिन तीन जवानों को देश ने खोया है उनके परिवार वालों के लिए अधिरिक्त मदद की तौर पर दस दस लाक रुपे दिये जाएंगे तो वहीं वेडी साय कोरिया के दौरे पर हैं और इसी के साथ उन्होंने बजट पर अपनी प्रतिक्रिया रखी है मुख्यबंद्री ने कहा कि बजट में मुख्य रूप से महिलाओं अन्हिदाताओं पर फोकस किया गया है मध्यमबर्ग के लिए आवास यूजना का विशेश प्रावधान किया गया है हम स्वयम उनसे जाकर मिले हैं और आज भारत सरकार का आदने मोदी जी का अंत्रिम बजट परस्तुत हुआ है और इस बजट में मुख्य रूप से हमारे देश की महलाओं अन्हिदाताओं इवाओं और गरिबों पर विशेश फोकस किया गया है और जिस तरह से मध्यमवर के लोग हैं जिनको आवास की समस्या होती है उनके लिए विशेश आवास योजना का प्रावधान रहेगा